हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Samrat Education में। दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों के लिए लाए हैं बीएससी एग्रीकल्चर 2nd Sem के एक विषय एंटोमोलॉजी का एक टॉपिक है जिसका नाम है Symptoms Of Disease, मतलब रोग लक्षण। तो दोस्तों देखते हैं इसके बारे में। इसका पता हम लोग दोस्तों दो तरीके से लगा सकते हैं, या तो रोग चिन्ह से या तो रोग लक्षण से। तो पहले देख लेते हैं रोग चिन्ह क्या होता है। Disease sign. The pathogen or its parts are produced seen in or on disease tissue of host plant are known as signs of disease. मतलब एक परपोषी पौधे के रोगग्राही ऊतकों में या उन पर दिखाई देने वाले रोगजनक अथवा उसके भाग या उत्पाद को रोग चिन्ह कहा जाता है, जैसे कवक का माइसीलियस। दोस्तों समझिएगा, एक परपोषी पौधे के रोगग्राही ऊतकों में, जो एक परपोषी पौधा होता है उसके रोगग्राही ऊतक में या उन पर दिखाई देने वाले रोगजनक या उसके भाग को वो रोग चिन्ह कहा जाता है, मतलब Disease sign कहा जाता है। जैसे दोस्तों कवक का माइसीलियस हो गया, और दोस्तों स्क्लेरोटियम हो गया, बीजाणुधर हो गया, फलन का बीजाणु सूत्रकृमि पुटी इत्यादि। चलते दोस्तों आगे आप लोग दिखाते हैं Disease Symptoms, रोग लक्षण के आधार पे। तो the external and internal reaction are alteration of a plant as a result of disease are known as symptoms of disease. रोग के फलस्वरूप पौधों में बाह्य एवं आंतरिक प्रतिक्रियाओं या परिवर्तनों को लक्षण कहते हैं। दोस्तों जब रोग के फलस्वरूप पौधे में बाह्य एवं आंतरिक, पौधे के बाहर एवं अंदर जो प्रतिक्रिया होती है या परिवर्तन होता है उसे रोग लक्षण कहते हैं। जैसे हरिमाहीनता, ऊतक क्षय, अतिवृद्धि, म्लानि तथा विगलन इत्यादि। पौधे के किसी रोग में केवल एक लक्षण अथवा चिन्ह ही दिखाई नहीं पड़ता, अपितु लक्षणों का समूह पाया जाता है। तो किसी भी पौधे में केवल एक ही रोग चिन्ह दिखाई नहीं देता, उनमें लक्षणों का समूह पाया जाता है, रोग लक्षणों का समूह पाया जाता है। जैसे ऊतक क्षय, अतिवृद्धि के साथ साथ म्लानि, लक्षणों के ऐसे समूह को रोग संलक्षण या रोग दृश्य कहा जाता है। पौधों पर दिखाई देने वाले रोग चिन्हों एवं लक्षणों को दो प्रमुख बांटों, भागों में बांटा गया है, जिसमें पहला हम लोग आज पढ़ेंगे दोस्तों sign is appearance of visible pathogens और its structure, परपोषी पौधे पर दिखाई देने वाले कुछ रोग चिन्ह। तो दोस्तों पहला परपोषी पौधे पर दिखाई देने वाले कुछ रोग चिन्ह, और दोस्तों जो दूसरा है वह है कलर चेंज, रंग में परिवर्तन, सॉरी परपोषी पौधे पर पड़े दुष्प्रभाव का जनित लक्षण, मतलब symptoms due to internal disorder in the host plant. तो हम लोग आज पहला पढ़ेंगे sign appearance of visible pathogens और इट्स स्ट्रक्चर। तो इसमें कुछ प्रमुख चिन्ह या लक्षण देख लेते हैं। दोस्तों आप लोग पहले देख लीजिए उसका कैसा होता है रोग। पहला देखिए दोस्तों रस्ट है। दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यह रस्ट हो गया है, ये दोनों रस्ट हैं। इसमें क्या होता है दोस्तों, इस प्रकार अभी आप लोगों को मैं बता देता हूँ।
देखते हुए चलिए साथ में। रस्ट को पहले देख लीजिए आप लोग, जूम करके दिखाता हूँ आप लोगों को। इस प्रकार या इस प्रकार लक्षण या चिन्ह पत्तियों तथा तने पर दिखाई देते हैं। प्रभावित भाग बीजाणु युक्त फफोले जैसी संरचनाएं बनती है। इन फफोलों के फट जाने के कारण मोर्चा जंग जैसे लाल, काले, भूरे या पीले चूर्ण प्रभावित भाग पर दिखाई देते हैं, जो वास्तव में रोगजनक के बीजाणुओं के समूह होते हैं, जैसे गेहूं का काला, पीला एवं भूरा कीट रोग। दोस्तों ये जो होता है disease रस्ट जो होता है, इसे हिंदी में कीट कहते हैं। इसमें पत्तियों तथा तने पर फफोलों के फट जाने के कारण मोर्चा जंग जैसे लाल, काले, भूरे या पीले चूर्ण प्रभावित भाग पर दिखाई देने लगते हैं। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हैं ये दोनों दोस्तों उदाहरण रस्ट का है। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अगला पॉइंट है कंडुआ मतलब स्मट रोग। स्मट रोग किसे कहते हैं दोस्तों? स्मट का शाब्दिक अर्थ ब्लॉक चारकोल पाउडर अर्थात कोयले का काला चूर्ण होता है। दोस्तों जो हम लोग गांव में जिसे लेढ़ा कहते हैं गांव की भाषा में, उसी को दोस्तों स्मट कहते हैं या कंडुआ रोग कहते हैं। तो स्मट का शाब्दिक अर्थ होता है ब्लॉक चारकोल पाउडर अर्थात कोयले का काला चूर्ण। इसमें प्रभावित भाग पर काले या बैंगनी काले चूर्ण में परिवर्तित होते हैं, जो असंख्य बीजों का समूह होते हैं। प्रायः पुष्पी भागों पर मिलते हैं, परंतु कभी-कभी तने, पत्तियों तथा जड़ों पर भी पाए जाते हैं, जैसे गेहूं का अनावृत कंडुआ रोग, जौ का आवृत कंडुआ रोग। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये दोस्तों है स्मट। अगला पॉइंट क्या है? बंट। बंट किसे कहते हैं दोस्तों? रोग से प्रभावित दानों के आंतरिक भाग पूर्णतः या आंशिक रूप से काले चूर्णित बीजाणुओं के पुंज में बदल जाते हैं। संक्रमित बीजाणुओं से मछली की दुर्गंध आने लगती है, जो ट्राईमिथाइल एमीन के कारण आती है, जैसे गेहूं का पहाड़ी हील तथा करनाल बंट। दोस्तों जो बंट होता है, बंट disease होता है, इसमें प्रभावित भाग पर आंशिक रूप से काले चूर्ण बीजाणुओं के पिंज में बदल जाते हैं। संक्रमित बीजाणुओं से सड़ी मछली की दुर्गंध आने लगती है, जो दोस्तों ट्राईमिथाइल एमीन के कारण आती है, जैसे गेहूं का पहाड़ी हील तथा करनाल बंट। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ये बंट disease का आप लोग चारों एक साथ देख लीजिए दोस्तों। ये हो गया रस्ट का, ये हो गया स्मट, सॉरी ये भी रस्ट है, ये स्मट है और ये बंट है। आगे चलते हैं, आप लोगों को और disease दिखाते हैं। मिल्ड्यू आशिताएं जिसे कहते हैं दोस्तों, पौधे के प्रभावित भाग पर हरिमाहीन या ऊतक क्षयी हो जाते हैं, विशेषकर पत्तियों, तने एवं फलों पर इस प्रकार का लक्षण दिखाई देता है। प्रभावित भाग कवकों की पृष्ठि वृद्धि ढक जाते हैं, जो सफेद, धूसर, नील, लोहित या भूरे रंग का हो सकता है। आशिताएं दो प्रकार की होती है जो दोस्तों मिल्ड्यू है, दो प्रकार की होती हैं। पहला है पाउडरी सॉरी downy mildew. तो इसमें दोस्तों पत्तियों के नीचे जो है डिजीज लगता है। तो दोस्तों प्राय पत्तियों के निचले सतह पर रोग कारक कवक की वृद्धि कपास की भांति उलझी हुई कोमल सतह वाली होती है, जैसे मटर, अंगूर तथा कुकुरबीट की मृदु रोमी लासिता। दोस्तों आप लोग यहाँ देख सकते हैं downy mildew, यह दोस्तों निचले सतह पर लगती है। अगला पॉइंट है चूड़ी लासिता मतलब powdery mildew. इसमें कवक की पृष्ठीय वृद्धि सफ़ेद चूड़ी या टेलकम पाउडर जैसी होती है, जैसे जब जो पत्ती के दोनों सतह पर बहुतायत से पाया जाता है, जैसे मटर, गेहूँ, आम की चूड़ी आशिता। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कभी कभी देखेंगे वाइट वाइट हो जाता है मटर या आम में, तो उसे कहते हैं powdery mildew. और दोस्तों जो पत्तियों के नीचे लगता है उसे कहते हैं downy mildew. अगला पॉइंट है दोस्तों स्क्लेरोसियम, तो इसके देखते हैं। परपोषी पौधे के ऊतकों के साथ कवक का कवक जाल समूह में एकत्रित होकर विभिन्न प्रकार की पिंड सदृश कठोर काला भूरा या बैंगनी रंग की संरचना बनाते हैं, जिसे स्क्लेरोसियम कहते हैं। यह संरचना कवकों को विपरीत परिस्थितियों में काफ़ी लंबे समय तक जीवित रखने में सहायक होते हैं, जैसे ज्वार, बाजरा तथा राई के अर्गट रोग, जिसमें विशेष आकार की स्क्लेरोसियम बनती है। आप लोग इसका भी फिगर देख लीजिए दोस्तों, स्क्लेरोसियम का फिगर देखे रहेंगे तो आप लोगों को याद रहेगा। इसके बाद अगला स्कैब या कच्छू मतलब स्कैब रोग, इसके बारे में देख लेते हैं। स्कैब का अर्थ खुरदुरा पपड़ी अथवा अल्सर सदृश धब्बा होता है, जो प्रभावित भाग पर उभरे या दबे हुए दरार युक्त पपड़ी दिखाई देती है, जिसमें रोगजनक उपस्थित होता है, परंतु कभी-कभी परजीवी दिखाई नहीं देता, जैसे आलू तथा सेब का स्कैब रोग। दोस्तों जो स्कैब रोग होता है इसका फिगर मैं यहाँ पे लगाना भूल गया हूँ। स्कैब का अर्थ खुरदुरा पपड़ी अथवा अल्सर सदृश धब्बा होता है, प्रभावित भाग पर उभरे या दबे हुए दरार युक्त पपड़ी पाई जाती है, समझेगा दोस्तों, जिसमें रोगजनक उपस्थित होता है परंतु कभी-कभी परजीवी दिखाई नहीं देता, जैसे आलू तथा सेब का स्कैब रोग। अगला एक्सुडेशन निस्त्राव, इसमें प्रभावी इसमें प्रभावित ऊतकों से रोगजनक स्राव के रूप में रिसाव करते हैं, जो चिपचिपे एवं छोटी-छोटी बूंदों में एकत्र होते हैं, जिसे निम्पक कहते हैं। इस प्रकार के लक्षण जीवाणुओं रोगों जैसे धान की जीवाणु अंगमारी, नाशपाती तथा दंग अंगमारी में दिखाई पड़ता है। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं पेड़ से कभी-कभी ऐसा निकलता है। तो दोस्तों यही है एक्सुडेशन। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप लोगों को समझ में आया होगा। यदि आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, वहाँ से मैसेज करके आप इसका पीडीएफ ले सकते हैं। ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जय हिंद।